हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल vidhikari में। दोस्तों, इस वीडियो में हम सिविल प्रक्रिया संहिता के जो MCQs की हमारी जो श्रृंखला चल रही है, इसमें यह आठवां पार्ट है, इसको हम डिस्कस करेंगे। इसके पहले के जो सात पार्ट हैं उसको आप ज़रूर देखें, क्योंकि सभी जो पार्ट हैं, जितने भी हमने MCQs को सॉल्व किया है वह सभी क्रम से हैं। क्रम से तात्पर्य यह है कि धारा एक से लेकर के पूरी एक सौ जितनी अट्ठावन धाराएँ हैं और उसके बाद जितने भी आदेश हैं, इन सभी को हमने कवर करने की कोशिश किया है। और हमारी प्रयास ये है कि हमारी इस श्रृंखला के माध्यम से सीपीसी पर आपका पूरी तरह से कमांड हो जाए और आप कहीं से भी कोई भी ऐसा बिंदु न रह जाए कि आप उसमें कमज़ोर महसूस करें अपने आप को। और जितनी भी हमारी प्रयास ये है कि जितने भी अब इसमें केस लॉ हैं, कॉन्सेप्ट हैं, धाराएँ हैं, आदेश हैं, नियम विनियम जो भी हैं, उन सबको हम आसान तरीके से MCQs के माध्यम से आपको आपके समक्ष रखें, जिससे आप आसानी से इसको समझ सकें और अपनी जो परीक्षा है उसके लिए बेहतर रूप से तैयार हो सकें। तो इसके पहले के सात पार्ट को आप जरूर देखें। और इसी के साथ साथ आईपीसी के अला-, सीपीसी के अलावा आईपीसी, सीआरपीसी, एविडेंस का है, टीपीए है, कॉन्ट्रैक्ट है और कॉन्स्टिट्यूशन है, टॉर्ट है, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ है, जितने भी अधिनियम और भी हैं, चाहे वह PCSJ बिहार की हो, उत्तर प्रदेश की हो, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तो सभी जो राज्यों की परीक्षाएँ हैं उनके लिए जो भी आवश्यक सिलेबस में विषय हैं उनको हमने कवर किया है, तो उसको आप ज़रूर देखें। आइए अब शुरू करते हैं इस आठवें खंड को, और यहाँ पर जो प्रश्न है वो किस प्रकार से हैं हम उनको देखते हैं। तो इसके अंतर्गत अगला प्रश्न है, तथ्यों का एक समूह उनसे संबंधित विधि के साथ वादी को प्रतिवादी के विरुद्ध उपचार का अधिकार प्रदान करता है, तो इसे क्या कहा जाता है? तथ्यों का एक समूह होता है और वह जो तथ्यों का समूह है वह संबंधित विधि के साथ वादी को प्रतिवादी के विरुद्ध उपचार प्रदान करता है। इस तथ्यों के समूह को क्या कहा जाएगा? इसको वाद हेतु कहा जाएगा। अर्थात जिस कारण से विवाद पैदा हुआ है और उस विवाद का निर्धारण हो जाने पर वादी को प्रतिवादी के विरुद्ध उपचार प्रदान जो है प्राप्त हो जाएगा, इसको वाद हेतु कहा जाएगा। उसके लिए वह न्यायालय के समक्ष जब जाता है तो न्यायालय के समक्ष जा करके जब वह आवेदन पत्र एक तरह से देता है या वाद संस्थित करता है तो उसको वाद पत्र कहा जाता है। वाद पत्र के जवाब में जब प्रतिवादी को बुलाया जाता है और प्रतिवादी अपना जो पक्ष रखता है तो उसको वाद कथन का, लिखित कथन कहा जाता है या प्रतिदावा कहा जाता है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं उनको भी समझ लिए हैं। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। एक वाद में स्वत्व, आधिपत्य, अधिकार क्षेत्र या क्षेत्राधिकार, वाद मूल्यांकन, न्यायालय शुल्क, इतने प्रकार के जो वाद पद हैं वह बनाए जाते हैं। अब यहाँ पर यह पूछा जा रहा है कि इनमें से किन वाद पदों का या किस वाद पद का विचारण अथवा निस्तारण किया जाना चाहिए। तो देखिए, एक न्यायालय के समक्ष जब कोई भी मुकदमा लेकर जाया जाता है वहाँ पर कई प्रकार के जो है दावे किए जाते हैं और न्यायालय वहाँ पर सबसे पहले यह देखेगा कि जो उसके समक्ष मामला लाया गया है क्या वह उस मामले का विचारण करने के लिए, निस्तारण करने के लिए वह सक्षम है या नहीं है। तो सबसे पहले वह क्या करेगा, देखेगा कि क्या उस मामले का क्षेत्राधिकार है या नहीं है। तो क्षेत्राधिकार संबंधी जो वाद पद है उसका निस्तारण वह सबसे पहले करेगा। अगर वह उस पद का निस्तारण करने के लिए सक्षम है तो वह सबको सबसे पहले उसको उसका निस्तारण करेगा। उसके बाद वह स्वत्व संबंधी या अन्य जो भी दावे किए जा रहे हैं उनको वह निस्तारित करेगा। अगर देखता है कि वह उस क्षेत्राधिकार नहीं है, अर्थात वह उसका विचारण करने के लिए सक्षम नहीं है, तो ऐसी स्थिति में वह क्या करेगा, आदेश सात नियम दस के तहत मामले को लौटा देगा। कहाँ लौटाएगा, तो उसको सही न्यायालय में या सक्षम न्यायालय में पेश करने के लिए मामले को लौटा देगा, ताकि उसको सही न्यायालय में उसको पेश किया जा सके और वहाँ से उसका विचारण किया जा सके। तो यहाँ पर इस प्रश्न में तीसरा विकल्प सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यायालय उन अभिकथनों अंतर्वस्तु के आधार पर विवादकों की विरचना नहीं कर सकेगा जो पक्षकारों के द्वारा किए गए हैं। अब ये देखिए, इसके लिए हमको देखना होगा आदेश चौदह का, आदेश चौदह का नियम तीन। तो आदेश चौदह के नियम तीन के अंतर्गत क्या प्रावधान है कि वह सामग्री जिससे विवादकों की विरचना की जा सकेगी। तो विवादकों की विरचना किन तथ्यों से या किन सामग्रियों से की जा सकेगी, तो आदेश चौदह नियम तीन के अंतर्गत तीन बातें बताई गई हैं। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि न्यायालय निम्नलिखित सभी सामग्री या उनमें से किसी से विवादकों की विरचना कर सकेगा। पहला है कि पक्षकारों के द्वारा या उनके ओर से प्लीडर के द्वारा शपथ पत्र पर अगर कोई कथन किया जाता है तो उसके आधार पर जो है विवादकों की विरचना की जा सकेगी। दूसरा है अभिवचनों या वाद में परिदत्त प्रश्न के उत्तर के रूप में अगर कोई अभिकथन किया जाता है तो उसके आधार पर वाद की विवेचना की जा सकेगी। इसके अलावा दस्तावेज में कोई अंतर्वस्तु है तो उसके आधार पर भी वाद की जो है विरचना, विवाद की विरचना की जा सकेगी। लेकिन इसके अंतर्गत आवेदन पत्र नहीं आता है। आवेदन पत्र अगर न्यायालय को कोई दिया गया, उसमें जो कोई बात कही गई तो उस बात के आधार पर विवादक की विरचना नहीं की जा सकती है। आदेश चौदह नियम तीन के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न है, सीपीसी का आदेश पंद्रह किसके बारे में बात करता है या प्रावधान करता है? तो आदेश पंद्रह के अंतर्गत प्रथम सुनवाई में वाद के निपटारे से संबंधित या पहली सुनवाई में मुकदमे के निपटारे के बारे में जो है प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न है, साक्षियों को समन करना उनकी हाजिरी के संबंध में सीपीसी के किस आदेश में उल्लेख किया गया है? तो साक्षियों को समन करना और उनकी हाजिरी सुनिश्चित करना, इससे संबंधित जो प्रावधान है वह आदेश 16 के अंतर्गत दिया गया है। आदेश 16 के नियम एक के अंतर्गत यह बताया गया है कि ऐसी तारीख को या इसके पूर्व जो न्यायालय नियत करे, जो विवादकों का निपटारा कर दिए जाने से पंद्रह दिन के बाद नहीं होगा, पक्षकार न्यायालय में साक्षियों की सूची देंगे जिनको वह वहां पर बुलाने के लिए कहते हैं कि इनको बुलाया जाना चाहिए, इनका साक्ष्य लिया जाना चाहिए। तो जब वह ऐसी सूची देते हैं तो ऐसी स्थिति में न्यायालय उन साक्षियों को बुलाएगा कि आप आइए और इसके मामले के संबंध में जो भी आपको जानकारी है उसका साक्ष्य दीजिए। इसी प्रकार का आप अगर धारा में प्रावधान देखेंगे तो धारा 31 के अंतर्गत इसी तरह का जो प्रावधान है वह मिलता है। तो यहाँ पर साक्षियों को समन, आपको यह बात पकड़नी होगी कि किसके बारे में प्रावधान पूछ रहा है, तो साक्षियों के संबंध समन के बारे में प्रावधान किया गया है। अगर यहाँ पर पूछा जाए प्रतिवादी को समन किस आदेश के तहत किया जाता है, तो समन किसे, प्रतिवादी को, तो प्रतिवादी को समन जो है यह आदेश पाँच के अंतर्गत किया गया है, इसके बारे में प्रावधान। तो प्रतिवादी को समन आदेश पाँच के अंतर्गत और साक्षी को समन आदेश सोलह के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साक्षियों की न्यायालय में उपस्थिति के लिए उनके नाम समन प्राप्त करने के लिए पक्षकारों के द्वारा साक्षियों की सूची प्रस्तुत करने हेतु कोई न्यायालय जो तारीख नियत करेगा वह विवादकों का निपटारा कर दिए जाने से कितने दिन बाद नहीं होगा। तो आपने देखा आदेश सोलह नियम एक के अंतर्गत, आदेश सोलह नियम एक के अंतर्गत क्या बताया गया है कि विवादकों का निपटारा कर दिए जाने से पंद्रह दिन के पहले पक्षकारों को साक्षियों की सूची देना होगा न्यायालय को, और उन्हीं साक्षियों को न्यायालय जो है अपने समक्ष बुलाने के लिए वहां आदेश जारी करेगा या समन जारी करेगा, तो पंद्रह दिन के भीतर। अगला प्रश्न है, किसी भी साक्षी को स्वयं हाजिर होने के लिए केवल तभी आदेश दिया जाएगा जब वह निवास करता है। तो आपने देखा कि आदेश सोलह के अंतर्गत साक्षियों को बुलाया जाता है, लेकिन सभी साक्षियों को तुरंत नहीं बुला लिया जाएगा कि आप जहां भी हों आप आइए और न्यायालय के समक्ष उपस्थित होकर के व्यक्तिगत रूप से उसके प्रश्नों का उत्तर दीजिए या मामले के संबंध में कोई साक्ष्य दीजिए। ऐसा उसको तभी बुलाया जाएगा जबकि न्यायालय की अधिकारिता की स्थानीय सीमाओं के भीतर वह निवास करता है। ये पहली बात है, ये बिल्कुल सही है। अगर न्यायालय की स्थानीय अधिकारिता के भीतर वह निवास करता है तब उसको व्यक्तिगत रूप से बुलाया जाएगा। दूसरा है कि ऐसी सीमाओं से बाहर अर्थात न्यायालय की सीमा से बाहर निवास करता है, लेकिन ऐसे स्थान में जो न्यायालय से सौ किलोमीटर से कम की दूरी पर है और वहां वह निवास करता है, तो ऐसी स्थिति में उसको जो है बुला लिया जाएगा कि तुम यहाँ पर हाजिर हो और मामले में साक्ष्य दो। तीसरा है कि जबकि वह न्यायालय से 500 किलोमीटर से कम की दूरी पर निवास करता है और पंच खष्टांग अर्थात पाँच बटे छः दूरी तक रेल, स्टीमर, संचार या अन्य लोक प्रवाहन का या यातायात का कोई साधन उपलब्ध है। यह तीनों ही परिस्थितियां अगर विद्यमान हैं तभी उसको व्यक्तिगत रूप से हाजिर होने के लिए न्यायालय के द्वारा आदेश दिया जाएगा, अन्यथा उसको आदेश नहीं दिया जाएगा। यह प्रावधान आदेश सोलह के अंतर्गत और नियम उन्नीस में दिया गया है। आदेश सोलह नियम उन्नीस के अंतर्गत यह बताया गया है कि किसी भी साक्षी को अगर वह एक निश्चित सीमा के भीतर निवास करता है तभी उसको व्यक्तिगत रूप से स्वयं हाजिर होने के लिए आदेश दिया जाएगा, अन्यथा उसको नहीं हाजिर। जैसे कि अगर वह मान लीजिए जिस न्यायालय के समक्ष जो है विचारण चल रहा है या समन जारी किया गया है जिस न्यायालय के द्वारा, उसकी अधिकारिता के बाहर अगर वह निवास करता है तो ऐसी स्थिति में उसको बाध्य नहीं किया जाएगा। या सौ किलोमीटर से दूर निवास करता है या 500 किलोमीटर उससे अधिक दूर निवास करता है, लेकिन यह 500 वाला नियम 500 किलोमीटर वाला नियम तब लागू होगा जबकि उसके पाँच बट्टे छः भाग तक रेल, स्टीमर, संचार या अन्य जो यातायात के साधन है उपलब्ध हैं। इससे दूर निवास करता है तो भले यह साधन उपलब्ध हैं तब भी उसको बाध्य नहीं किया जाएगा। अगला प्रश्न है, सिविल प्रक्रिया संहिता के आदेश सोलह ए, तो यह नया आदेश है सोलह ए में परिभाषित कारागार में सम्मिलित है। तो कारागार में परिरुद्ध या निरुद्ध साक्षियों की हाजिरी, तो सामान्य साक्षियों की हाजिरी के संदर्भ में आपने आदेश 16 के अंतर्गत प्रावधान की देखा है कि आदेश 16 में साक्षियों की हाजिरी के लिए समन के बारे में प्रावधान किया गया है। लेकिन आप आदेश 16 क को जब देखेंगे, 16 ए को जिसको जोड़ा गया है उन्नीस सौ सतहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर का जो अधिनियम था इसके तहत जो है संशोधन करके इसको जोड़ा गया है और इसमें जो है कारागार की परिभाषा बताई गई है। तो आदेश 16 नियम एक के अंतर्गत परिभाषा बताई गई है और परिभाषा यहाँ पर दो प्रकार की परिभाषाएँ दी गई हैं। एक तो डिटेन अर्थात निरुद्ध की परिभाषा दी गई है और दूसरी परिभाषा कारागार की दी गई है। तो यहाँ पर हमसे जो पूछा जा रहा है कारागार में क्या शामिल है, तो कारागार के अंतर्गत कोई ऐसा स्थान जिसे राज्य सरकार ने जेल घोषित किया है वह जो है कारागार के अंतर्गत आता है। दूसरा है कोई सुधार गृह, बोस्टल संस्था या इसी प्रकार की कोई अन्य संस्थाएँ हैं, इनको भी कारागार के रूप में परिभाषित किया गया है। कहाँ? आदेश सोलह ए और नियम एक के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी दशा में कारागार का भार साधक अधिकारी न्यायालय के आदेश के बावजूद भी किसी बंदी को साक्ष्य देने के लिए हाजिर करने से इनकार कर सकता है? तो न्यायालय का जो कार, कारागार का जो भार साधक है अर्थात जो जेलर है, तो जेलर क्या करेगा, वह किसी भी व्यक्ति को जिसे न्यायालय के समक्ष साक्षी के रूप में कोई कैदी है उसको साक्षी के रूप में न्यायालय के समक्ष पेश किया जाना है और इसके लिए वहाँ पर जो समन है वह भेजा जाता है वहाँ के भार साधक को, अर्थात जो जेलर है उसको भेजा जाता है। तो जेलर जो है वह इनकार कर सकता है कि हम इसको व्यक्तिगत रूप से वहाँ हाजिर करने के लिए नहीं ले आ सकते हैं, नहीं भेज सकते हैं, इसलिए भी नहीं इनकार कर सकता है जबकि चिकित्सा अधिकारी ने यह प्रमाण पत्र दे दिया हो कि बंदी इतना बीमार है या बीमारी की ऐसी परिस्थिति में है उसको कारागार से नहीं हटाया जाना चाहिए, तो इस प्रकार से वह बीमार है या गंभीर रूप से बीमार है, तो इस आधार पर जो जेलर है वह मना कर सकता है कि साहब यह जो कैदी है वह इतना गंभीर रूप से बीमार है कि जो चिकित्सा अधिकारी है उन्होंने यह प्रमाण दिया है, प्रमाण पत्र के साथ उन्होंने हमको यह निर्देश दिया है कि इसको कहीं भी हटाया ना जाए, अन्यथा इसकी स्थिति और ख़राब हो सकती है। तो आदेश सोलह ए, आदेश सोलह ए का जो नियम है पाँच, नियम पाँच के अंतर्गत जब देखेंगे तो इसमें यह प्रावधान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिविल प्रक्रिया संहिता के तहत स्थगन की संख्या को सीमित किया गया है। तो स्थगन के बारे में जो प्रावधान है आदेश सत्रह के अंतर्गत दिया गया है। आदेश सत्रह के अंतर्गत स्थगन के बारे में प्रावधान किया गया है कि कोई भी जो कार्यवाही है वह स्थगित की जा सकेगी कितनी बार तक। तो यह स्थगन जो है अधिकतम तीन बार किया जा सकता है, इससे अधिक जो है कोई भी स्थगन नहीं किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि जब मुकदमे की सुनवाई शुरू हो गई है तो उसे दिन प्रतिदिन जारी रखा जाना चाहिए, अर्थात उसको दिन प्रतिदिन जारी रखिए, उसको जो है बार बार स्थगित नहीं किया जाना चाहिए। तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है यह बजाज ऑटो लिमिटेड बनाम टीवीएस मोटर कंपनी का केस था। इसी केस में यह जो निर्णय है वह दिया गया था कि अगर एक बार कोई मामला शुरू हो गया है तो उसको दिन प्रतिदिन जारी रखा जाना चाहिए। अब इसी के संदर्भ में आप प्रावधान अगर देखेंगे तो आदेश सत्रह का, आदेश सत्रह का नियम एक के अंतर्गत आप देखेंगे खंड दो, नियम एक का जो खंड दो है उसमें यह प्रावधान दिया गया है कि अगर कोई सुनवाई शुरू कर दी गई है तो दिन प्रतिदिन तब तक जारी रहेगी जब तक कि सभी हाजिर साक्षियों की परीक्षा न कर ली जाए। तो इस केस में आ, कहा क्या गया उसको भी देख लीजिए। बजाज ऑटो लिमिटेड बनाम टीवीएस मोटर कंपनी के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्धारित किया कि एक बार मुकदमे की सुनवाई शुरू हो जाने पर उसे दिन प्रतिदिन जारी रखा जाना चाहिए। सुनवाई शुरू हो जाने पर संहिता के आदेश बारह नियम एक, आदेश बारह नहीं है, आदेश सत्रह है, आदेश सत्रह नियम एक खंड दो के परंतु ए का पालन कठोरता से किया जाना चाहिए। उल्लेखनीय है कि प्रस्तुत वाद कॉपीराइट, ट्रेडमार्क और पेटेंट विधि से संबंधित था। तो जैसा कि यह इस निर्णय में कहा गया, इस वाद में निर्णय देते हुए कहा गया, वही जो प्रावधान है यह आदेश सत्रह के नियम एक उपखंड दो के अंतर्गत भी दिया गया है। और यहाँ पर कुछ अलग नहीं कहा गया इस केस में, बल्कि यही कहा गया कि इस जो नियम दिया गया है इसका कठोरता से पालन होना चाहिए।
अगला प्रश्न है, किस आधार पर स्थगन नहीं दिया जाना चाहिए? अब कोई भी मामला जो स्थगन का आदेश दिया जाता है उसके कुछ पर्याप्त आधार होने चाहिए। जैसे वह आधार ये है कि परिस्थितियाँ जो है पक्ष के या पक्षकार के नियंत्रण से बाहर हैं, तो ऐसी स्थिति में वहाँ पर स्थगन का आवेदन दिया जा सकता है। दूसरा है कि अधिवक्ता बीमार है और जो अन्य पक्षकार हैं अन्य अधिवक्ता को समय पर नियुक्त नहीं कर सकता है, तो उसका जो अधिवक्ता है वह गंभीर रूप से बीमार है या न्यायालय में आने से असमर्थ है और जो पक्षकार है वह दूसरे अधिवक्ता को न्यायालय में नियुक्त नहीं कर सकता है। तीसरा है कि पक्षकार का अधिवक्ता अन्य न्यायालय में व्यस्त है, यह जो है स्थगन का कोई आधार नहीं है, जबकि पहला दूसरा एक पर्याप्त आधार है। तीसरा है कि अधिवक्ता बीमार है, दोनों जहां परिस्थितियां पक्ष के नियंत्रण से बाहर हैं और अधिवक्ता बीमार हैं और अन्य अधिवक्ता को समय पर नियुक्त नहीं कर पाया है, तो यह सभी पर्याप्त आधार हैं। इन आधार पर किसी भी मामले को रोक दिया जाएगा कुछ दिन के लिए और जो सुनवाई की तिथि है उसको आगे बढ़ा दिया जाएगा। लेकिन यह जो तीसरा ग्राउंड है, इस आधार पर किसी भी मामले को स्थगन या रोका नहीं जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? अब यहाँ पर देखिए आदेश से संबंधित जो है प्रावधान पूछ रहा है कि कौन सा आदेश किसमें दिया गया है और कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो आदेश पंद्रह स्थगन, तो पंद्रह के अंतर्गत स्थगन से संबंधित कोई भी प्रावधान नहीं है, जबकि आपने देखा था पंद्रह के अंतर्गत क्या दिया गया है, तो प्रथम सुनवाई में वाद के निपटारे के संबंध में प्रावधान दिया गया है। स्थगन के बारे में प्रावधान आदेश सत्रह के अंतर्गत दिया गया है। निष्पादन के संदर्भ प्रावधान आदेश इक्कीस में, निगम के द्वारा या उनके विरुद्ध कोई दावा या वाद आदेश उनतीस के अंतर्गत, और आदेश तैंतीस में निर्धन व्यक्ति के द्वारा वाद। जब आप, आप आदेश तैंतीस को देखते हैं तीन तीन को, तो इसी के साथ साथ आपको आदेश चार चार भी देख लेना चाहिए, चौवालीस को निर्धन व्यक्ति के द्वारा अपील से संबंधित प्रावधान किया गया है। तो निर्धन व्यक्ति से संबंधित अगर कोई मामला पूछा जाता है तो ये आपको दोनों ही जो आदेश हैं एक साथ याद रखने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो शपथ पत्र आदेश अठारह, तो यही सुमेलित नहीं है क्योंकि शपथ पत्र के बारे में जो प्रावधान है यह आदेश अठारह के अंतर्गत नहीं है, बल्कि आदेश उन्नीस के अंतर्गत शपथ पत्र के बारे में जो प्रावधान है वह किया गया है। जबकि आदेश अठारह के अंतर्गत वाद की सुनवाई और साक्ष्यों की परीक्षा, इनके संदर्भ में प्रावधान कहाँ दिया गया है? तो आदेश अठारह के अंतर्गत। इसके बाद आता है निर्णय पूर्व गिरफ्तारी, इसके संदर्भ में आदेश अड़तीस में प्रावधान है, सुमेलित है। साक्ष्यों की परीक्षा के लिए कमीशन जारी करना आदेश 26 के अंतर्गत प्रावधान है। निर्णय व्यक्तियों के द्वारा वाद संस्थित करने के बारे में प्रावधान आदेश तैंतीस के अंतर्गत है। तो यहाँ पर जो पहला विकल्प है यही सुमेलित नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर देखेंगे, वाद संस्थित करना आदेश चार के अंतर्गत है, यह सुमेलित है। निर्णय और डिक्री, तो निर्णय और डिक्री के बारे में जो प्रावधान है यह आदेश इक्कीस के अंतर्गत नहीं है, बल्कि यह कहाँ दिया गया है, आदेश बीस के अंतर्गत। और आदेश इक्कीस के अंतर्गत निष्पादन के बारे में प्रावधान किया गया है। तो यहाँ पर दूसरा विकल्प ही सुमेलित नहीं है। जबकि आदेश पाँच के अंतर्गत समन करना यह सुमेलित है। कमीशन जारी करने के बारे में प्रावधान जो है यह आदेश इक्कीस में नहीं दिया गया है, बल्कि इसके संदर्भ में जो प्रावधान है यह आदेश 26 के अंतर्गत दिया गया है, ये मिसप्रिंट हो गया है। जबकि आदेश इक्कीस में क्या है, निष्पादन के बारे में प्रावधान है। तो कमीशन जारी करने से संबंधित प्रावधान जो है आदेश इक्कीस के अंतर्गत नहीं है, बल्कि आदेश 26 में दिया गया है। तो यहाँ पर दूसरा और चौथा यह दोनों ही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, एक वाद में वादी स्वयं साक्षी के रूप में उपसंजात या उपस्थित होना चाहता है, वह न्यायालय से अनुमति लिए बिना क्या ऐसा कर सकता है या नहीं कर सकता है? तो इसके संदर्भ में हम जब प्रावधान देखेंगे तो आदेश अठारह को देखेंगे। आदेश अठारह और नियम क्या है, तीन ए। आदेश अठारह नियम तीन ए के अंतर्गत यह बताया गया है कि पक्षकार जो है अन्य साक्षियों से पहले उपस्थित होगा, अर्थात जहां कोई पक्षकार स्वयं साक्षी के रूप में हाजिर होना चाहता है वहां उसकी उसको जो है उसकी ओर से किसी अन्य साक्षी की परीक्षा किए जाने से पहले ही उसको हाजिर होना होगा। तो विकल्प देखेंगे, वादी पक्ष का साक्ष्य समाप्त होने से पहले कभी भी, यह गलत है। प्रतिवादी पक्ष का साक्ष्य समाप्त होने से पहले कभी भी, यह भी गलत है। बहस सुने जाने से पहले कभी भी, यह भी गलत है। वादी की ओर से किसी भी अन्य साक्षी की परीक्षा किए जाने से पूर्व ही उसको यहाँ पर हाजिर होना होगा, जो चौथा विकल्प सही होगा। अगर वह खुद साक्षी के रूप में हाजिर होना चाहता है तो सबसे पहले वह खुद हाजिर होगा, उसके बाद उसकी तरफ से कोई भी साक्षी पेश होंगे। अर्थात अगर उसकी तरफ से कोई साक्षी पेश किए गए हैं तो उनकी साक्षियों की जो परीक्षा है उसके होने से पहले ही वादी को स्वयं को साक्षी के रूप में पेश करना होगा, तभी वह जो है साक्ष्य दे सकता है, अन्यथा नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक मामले में पक्षकार की मुख्य परीक्षा का साक्ष्य कैसा होगा, क्या वह शपथ पत्र लिया जा सकता है या नहीं लिया जा सकता है? तो प्रत्येक मामले में किसी पक्षकार की मुख्य परीक्षा का जो साक्ष्य है वह हमेशा शपथ पत्र पर लिया जाएगा। इसके संदर्भ में प्रावधान कहाँ है? तो आदेश 18 में और नियम 4 के अंतर्गत। आदेश 18 नियम 4 के अंतर्गत यह प्रावधान है कि प्रत्येक मामले में किसी साक्षी की मुख्य परीक्षा का साक्ष्य शपथ पत्र पर लिया जाएगा।
अगला प्रश्न है, सिविल प्रक्रिया संहिता के कौन से आदेश और नियम में यह प्रावधान है कि हर मामले में साक्षी की मुख्य परीक्षा शपथ पत्र पर की जाएगी? तो यह प्रावधान जो है आदेश 18 नियम चार एक के अंतर्गत दिया गया है। अगला प्रश्न है, सिविल प्रक्रिया संहिता के आदेश 18 के अंतर्गत साक्ष्य अभिलिखित करने के लिए नियुक्त कमिश्नर यहाँ पर क्या नहीं कर सकता है? तो हम आदेश 18 को देखें, आदेश 18 का जो नियम चार है इसमें हमने देखा कि प्रत्येक मामले में किसी साक्षी की मुख्य परीक्षा का जो साक्ष्य है वह शपथ पत्र पर लिया जाएगा। अब ऐसा जो साक्ष्य है वह शपथ पत्र लिया जाता है तो किसके द्वारा, या तो न्यायालय के द्वारा या न्यायालय के द्वारा नियुक्त कमिश्नर के द्वारा इस प्रकार का जो साक्ष्य है वह लिया जाता है। अब जब इस प्रकार से कोई कमिश्नर साक्ष्य लेने के लिए वह नियुक्त किया जाता है तो वह साक्षी की पुनः परीक्षा कर सकता है। यह कथन सही है, लेकिन हमसे पूछ रहा है कि वह कमिश्नर क्या नहीं कर सकता है। तो वह कमिश्नर आगे क्या कर सकता है, उसकी पुनः परीक्षा के साथ साथ वह साक्षी की भाव भंगिमा के बारे में कोई टिप्पणी भी कर सकता है, लेकिन साक्ष्य लेखबद्ध किए जाने के दौरान उठाए गए कोई आक्षेप का जो निर्णय है वह जो है कमिश्नर के द्वारा नहीं किया जा सकता है। तो यही जो है दूसरा विकल्प यहाँ पर वो जो सही होगा, अर्थात यह कमिश्नर की शक्ति के अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिविल प्रक्रिया संहिता के किस प्रावधान के तहत न्यायालय साक्षी की भाव भंगिमा के बारे में टिप्पणी कर सकते हैं? अब देखिए, इसके अंतर्गत हमको दो बातें ध्यान रखनी चाहिए। एक तो हमसे प्रश्न पूछा जा रहा है न्यायालय, न्यायालय के द्वारा साक्षी की भाव भंगिमा के बारे में टिप्पणी की जाती है आदेश 18 नियम 12 के तहत, आदेश 18 और नियम 12 के तहत। लेकिन भाव भंगिमा के बारे में टिप्पणी कमिश्नर के द्वारा अगर पूछा जाए, कमिश्नर के द्वारा किस नियम के तहत या किस आदेश के तहत किया जाता है, तो आदेश 18 और नियम 4 के तहत यह जो टिप्पणी है कमिश्नर जो है साक्षी की परीक्षा के समय किसी साक्षी की भावभंगिमा के बारे में ऐसी कोई टिप्पणी कर सकता है जो कि वह मामले में तात्विक समझे। तो इन दोनों ही बातों को ध्यान में रखना है। इसी के साथ साथ अगर सीआरपीसी को आप देखेंगे तो सीआरपीसी की धारा 280 के अंतर्गत साक्षी की भावभंगिमा के बारे में टिप्पणी से संबंधित प्रावधान यहाँ पर किया गया है। तो सीआरपीसी की अगर पूछा जाए तो धारा 280 में सीपीसी के अंतर्गत दो जगह पर है। एक तो न्यायालय अगर टिप्पणी करता है तो आदेश 18 नियम 12 के तहत, अगर कमिश्नर जो नियुक्त किया गया है वह टिप्पणी करता है तो आदेश 18 नियम 4 के तहत। अगला प्रश्न है, ऐसा साक्षी जिसकी पूर्व में परीक्षा हो चुकी है उसे आदेश 18 नियम 17 के अंतर्गत परीक्षा हेतु पुनः बुलाया जा सकता है। तो आदेश 18 नियम 17 के तहत किसके द्वारा बुलाया जाएगा? इसको न्यायालय के द्वारा उसको फिर से बुलाया जा सकेगा, अर्थात उसकी पुनः परीक्षा की जा सकेगी। तो न्यायालय के द्वारा इसके बारे में प्रावधान आदेश 18 नियम 17 के अंतर्गत दिया गया है।
अगला प्रश्न है, सिविल प्रक्रिया संहिता का कौन सा प्रावधान शपथ पत्र से संबंधित है? तो शपथ पत्र के बारे में प्रावधान जो है आदेश उन्नीस के अंतर्गत दिया गया है। इसी के साथ साथ आप अन्य आदेश है क्या है उसको भी देख लेंगे। तो आदेश सत्रह के अंतर्गत स्थगन के बारे में प्रावधान किया गया है। आदेश उन्नीस को देखा आपने, शपथ पत्र से संबंधित है। इसी के साथ आप आदेश छब्बीस को देखेंगे तो छब्बीस के अंतर्गत कमीशन से संबंधित प्रावधान है। और आदेश उनतालीस के अंतर्गत तो यहाँ पर अस्थायी व्यादेश, अस्थायी व्यादेश से संबंधित प्रावधान आदेश उनतालीस के अंतर्गत दिया गया है। अगला प्रश्न है, वाद पत्र के समर्थन में कौन शपथ पत्र प्रस्तुत करता है? तो शपथ पत्र के बारे में प्रावधान जैसा कि आपने देखा आदेश उन्नीस के अंतर्गत दिया गया है। अब यहाँ पर पूछ रहा है कि वाद पत्र के समर्थन में कौन शपथ पत्र प्रस्तुत कर सकता है? तो वह व्यक्ति जो वाद पत्र के अभिवचनों की पुष्टि करता है, अर्थात वाद पत्र उसने पेश किया और उस वाद पत्र में जो उसने दावा किया कि हम जो बातें कह रहे हैं वह सभी बातें सही हैं, तो ऐसी स्थिति में वह शपथ पत्र के माध्यम से वह पुष्टि कर सकता है कि हमारी सभी जो बातें हैं, जो दावा हैं, वह सभी सत्य हैं। आदेश उन्नीस नियम एक के अंतर्गत यह प्रावधान दिया गया है। अगला प्रश्न है, सिविल प्रक्रिया संहिता के किस आदेश में निर्णय और डिक्री से संबंधित प्रावधान किया गया है? तो निर्णय और डिक्री के बारे में जो प्रावधान है यह दिया गया है आदेश उन्नीस के, आदेश बीस के अंतर्गत। आदेश बीस में निर्णय और डिक्री से संबंधित प्रावधान दिया गया है। और इसके अलावा आपने देखा आदेश उन्नीस के अंतर्गत तो शपथ पत्र, शपथ पत्र आदेश उन्नीस के अंतर्गत, आदेश बीस ए के अंतर्गत अगर आप देखेंगे तो बीस ए के अंतर्गत खर्चे के बारे में प्रावधान है, इक्कीस के अंतर्गत निष्पादन, तो यह प्रावधान है इन आदेशों के अंतर्गत। और निर्णय और डिक्री पूछा गया है तो आदेश बीस के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, किसी प्रकरण की सुनवाई पूर्ण कर लेने पर कितने समय में न्यायालय को निर्णय सुना देना चाहिए? तो अगर कोई मामला चल रहा है, उसकी सुनवाई पूरी हो गई, तो कितने समय के भीतर न्यायालय को यहाँ पर निर्णय देना चाहिए? तो निर्णय जो है न्यायालय को तुरंत देना चाहिए, और अगर तुरंत नहीं दिया जा सकता है तो ऐसी स्थिति में उसको तीस दिन के भीतर दिया जाना चाहिए। अगर तीस दिन के भीतर भी नहीं दिया जा सकता है तो ऐसी स्थिति में हर हाल में साठ दिन के भीतर वहां पर निर्णय सुनाया जाना चाहिए। प्रावधान कहाँ है? तो आदेश बीस नियम एक के अंतर्गत ऐसा जो प्रावधान है वह किया गया है।
अगला प्रश्न है, जहाँ निर्णय तुरंत नहीं सुनाया गया है वहाँ साधारण परिस्थितियों में उसको कब सुनाया जाना चाहिए। अब देखिए प्रश्न, अब आपको प्रश्नों पे विशेष रूप से ध्यान रखना होगा, क्योंकि आदेश 20 के नियम एक के अंतर्गत तीन बातों का उल्लेख किया गया है। एक तो तुरंत, दूसरा 30 दिन और तीसरा 60 दिन। अब यहाँ पर 30 दिन और 60 दिन यह दोनों ही दिया गया है, तो हमसे यह अपेक्षा की जाती है कि आप जो है सावधानी पूर्वक आपने प्रावधानों को पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। तो ऐसी स्थिति में आपको देखना यह होगा कि पूछा क्या जा रहा है। जहां निर्णय तुरंत अगर नहीं सुनाया गया तो ऐसी स्थिति में साधारण परिस्थितियों में 30 दिन के भीतर उसको सुना दिया जाना चाहिए। लेकिन अगर 30 दिन नहीं है विकल्प में, उसके बाद आप 60 दिन को चुन सकते हैं। 60 दूसरे रूप में भी यह पूछा जा सकता है अधिकतम कितना समय होगा कि उतने दिन के भीतर जो है निर्णय को सुनाया जाना है, तो अधिकतम जो है 60 दिन है। लेकिन अगर तुरंत नहीं तब कौन सी अवधि होगी, तो 30 दिन होगी, और 30 दिन भी में भी नहीं सुनाया जा सकता तब 60 दिन में। अगला प्रश्न है, निर्णय लेने के पश्चात आज्ञप्ति, आज्ञप्ति से डिक्री कहते हैं, तैयार करने के लिए न्यायालय को अधिकतम कितना समय दीवानी प्रक्रिया संहिता में दिया गया है। तो अब देखिए, जब कोई निर्णय दे दिया गया तो निर्णय आपने देखा कि जबकि मामले का निर्धारण कर दिया गया तो तुरंत या 30 दिन या 60 दिन के पश्चात निर्णय जो है सुनाया जाएगा। अब जब निर्णय दे दिया गया, निर्णय दे दिया गया है तो ऐसी स्थिति में उसी निर्णय के अनुसार डिक्री पारित की जाएगी। अब इसके संदर्भ में जो प्रावधान है आप देखेंगे आदेश 20 के नियम छह ए के अंतर्गत या छह क के अंतर्गत दिया गया है और इसको भी सन 2002 में इसको जोड़ा गया है। इसमें प्रावधान यह है कि यह प्रयास किया जाएगा कि डिक्री जहां तक संभव हो शीघ्रता से और किसी भी दशा में उस तारीख से 15 दिन के भीतर जबकि निर्णय सुनाया गया है उसके भीतर तैयार किया जाए। अर्थात जब निर्णय दिया गया है उस निर्णय की तारीख से 15 दिन के भीतर जो है कोई भी डिक्री सुना दी जाएगी। यह प्रावधान आदेश 20 नियम छह ए के अंतर्गत दिया गया है। अब इसी के अंतर्गत यह भी बताया गया है कि मान लीजिए अब उस डिक्री से अपील करना है तो डिक्री की प्रति फाइल किए बिना डिक्री के विरुद्ध भी अपील की जा सकेगी। अगला प्रश्न है, सिविल प्रक्रिया संहिता के किस आदेश एवं नियम के अंतर्गत अचल संपत्ति की वापसी के संबंध में डिक्री का प्रावधान किया गया है? तो अस्थावर संपत्ति के प्रत्युद्धरण यह शब्द का प्रयोग किया गया है आदेश 20 के नियम 9 के अंतर्गत।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारंभिक डिक्री दी जा सकती है। तो कब या किन परिस्थितियों में प्रारंभिक डिक्री दी जा सकती है? तो प्रारंभिक डिक्री जो है आप देखेंगे बंटवारे का कोई मामला है, साझेदारी का कोई मामला है, कब्जा एवं मध्यवर्ती लाभ का कोई मामला है, इन सभी ही मामलों में जो है प्रारंभिक डिक्री दी जा सकती है। तो आदेश बीस का नियम बारह देखेंगे तो कब्जा और अंतःकालीन लाभ के संदर्भ में प्रावधान या मध्यवर्ती लाभ के बारे में प्रावधान कहाँ दिया गया है, यह आदेश बीस हम पढ़ रहे हैं, इसके नियम बारह के अंतर्गत यह बताया गया है। इसी के साथ साथ आप आदेश बीस का नियम पंद्रह देखेंगे, भागीदारी के बारे में या साझेदारी के बारे में नियम पंद्रह में प्रावधान दिया गया है। और बंटवारे के संदर्भ में जो प्रावधान है यह कहाँ मिलेगा आपको, तो नियम अठारह के अंतर्गत यह प्रावधान मिलेगा। इन सभी मामलों में प्रारंभिक डिक्री दी जा सकती है। अब प्रारंभिक डिक्री के अनुसार ही अंतिम डिक्री तैयार की जा सकती है। अगला प्रश्न है, दीवानी कार्यवाही में साधारणतया एक दीवानी न्यायाधीश को सुनवाई की समाप्ति के पश्चात साठ दिन के भीतर निर्णय देना पड़ता है। इसको किस संशोधन के द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो इसे जो है साठ दिन के भीतर उसको निर्णय देना पड़ता है, यह दो हज़ार दो के संशोधन के द्वारा इसको प्रस्तावित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत डिक्री पारित होने के पश्चात डिक्री धन किस्तों में संदाय दिए जाने के संदर्भ में जो निर्देश है वह किस नियम के अंतर्गत या किस प्रावधान के अंतर्गत दिया गया है? अर्थात अगर कोई धन की डिक्री है, धन की डिक्री पारित की गई, अर्थात एक डिक्री पारित की गई ए के और बी के विरुद्ध मामला संस्थित है, न्यायालय ने बी के विरुद्ध पचास हजार रुपये ए को प्रदान करने के लिए डिक्री पारित किया, तो ऐसी स्थिति में ऐसा जो पचास हजार रुपये की धनराशि है वह यह आदेश दे सकता है कि तुम यह धनराशि एकमुश्त न दे करके किस्त के रूप में दे सकते हो, अर्थात थोड़ा-थोड़ा करके दो चार बार में वो जो किस्त है वह निर्धारण कर दिया जाएगा कि उसी के अनुसार तुम जो है यह धनराशि है उसको प्रदान करो। तो यह जो है आदेश बीस का नियम ग्यारह है, इसी के तहत ऐसी जो धनराशि है किस्त में देने के लिए वह आदेश दिया जा सकता है या निर्देश दिया जा सकता है, आदेश बीस नियम ग्यारह के तहत। अगला प्रश्न है, धन के संदाय के लिए किसी डिक्री के पारित किए जाने के पश्चात न्यायालय निर्णीत ऋणी के आवेदन पर किसकी सहमति के बिना डिक्रीत रकम का संदाय किस्तों में दिए जाने का आदेश दे सकता है। तो अब अगर कोई इस प्रकार से आ, डिक्री पारित की गई, तो ऐसी स्थिति में जब वह आवेदक अर्थात जिसके विरोध में डिक्री पारित की गई है वह पचास हजार रुपये एक बार में देने में सक्षम नहीं है, तो ऐसी स्थिति में न्यायालय के समक्ष वह आवेदन करेगा कि साहब इसको हम पांच बार में दस दस हजार रुपये करके यह जो धनराशि है वह हम जमा कर देंगे। तो न्यायालय जो है के समक्ष वह इस प्रकार से आवेदन करेगा। तो न्यायालय इस प्रकार का जो आवेदन उसके समक्ष किया जाता है तो ऐसी स्थिति में वहाँ पर जो डिक्रीदार है अर्थात जिसके पक्ष में डिक्री पारित की गई है उसकी सहमति के बिना ऐसा कोई आदेश न्यायालय पारित नहीं करेगा। अर्थात जिसके पक्ष में डिक्री पारित की गई है उससे पूछेगा कि क्या यह तुम स्वीकार करते हो। अगर वह इस प्रकार से स्वीकार कर रहा है कि हाँ ठीक है, हमें कोई दिक्कत नहीं है, वह किस्त में वह हमको जो है दे दे, तो ऐसी स्थिति में वह किस्त में डिक्री दिए जाने धनराशि है वह किस्त में देने के लिए न्यायालय निर्देश दे सकता है। एक बात यहाँ पर विशेष रूप से और ध्यान रखें, क्योंकि यह कई बार पूछा गया है, अगर डिक्री की जो रकम है वह दो हज़ार रुपये से अधिक है तभी किस्त में उसको दिए जाने के लिए निर्देश दिया जाएगा। अगर दो हज़ार रुपये से कम की धनराशि के लिए डिक्री पारित की गई है तो वहाँ पर यह माना जाएगा कि आप एकमुश्त उसको जमा कीजिए, एकमुश्त दीजिए, इसके संदर्भ में कोई किस्त जो है नहीं बनाई जाएगी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा आदेश खर्चे से संबंधित है? तो आदेश खर्चे से संबंधित जो है वह आदेश बीस ए है। तो बीस ए या बीस का जो है वह खर्चों से संबंधित है। इसी तरह से आपने अभी आदेश बीस को देखा जिसमें निर्णय और डिक्री के बारे में प्रावधान है। आदेश इक्कीस में निष्पादन के संदर्भ में प्रावधान किया गया है। आदेश बाईस के अंतर्गत पक्षकारों की मृत्यु, दिवाला, विवाह, इस तरह के जो प्रावधान है वह आदेश बाईस में दिए गए हैं। तो इसमें आदेश बीस ए के अंतर्गत जो खर्च से संबंधित है, इसके अनुसार न्यायालय कुछ विशेष परिस्थितियों में खर्चे का निर्धारण करेगा। तो खर्चे का निर्धारण वह किसके संदर्भ में करेगा, वही बातें जो है यहाँ पर बताई गई हैं। इसको एक स्थान पर देख लेंगे। हालांकि यहाँ से प्रश्न जो है ज़्यादातर आपसे यही पूछा जाता है कि आदेश बीस ए किससे संबंधित है या खर्चे से संबंधित आदेश कौन है। इसी के साथ साथ अगर आप एक धारा देख लेंगे तो और भी ठीक रहेगा, क्योंकि वो दोनों प्रावधान जो है एक साथ आपको याद हो जाएंगे। आदेश धारा जो है पैंतीस है। आदेश बीस ए के साथ साथ धारा पैंतीस को देखेंगे। तो धारा पैंतीस के अंतर्गत क्या प्रावधान है, इसमें भी खर्चे के बारे में प्रावधान किया गया है। तो बीस का और धारा पैंतीस। अब खर्च कैसा, किस संदर्भ का खर्चा, कैसे खर्च की यहाँ पर बात की जा रही है, तो इसके संदर्भ में किस प्रकार से खर्च जो है न्यायालय के द्वारा निर्णय किया जाएगा। तो वाद संस्थित किए जाने से पूर्व किसी ऐसी सूचना की जो विधि के द्वारा अपेक्षित है दिए जाने में जो खर्च होना है उसके बारे में जो है जो खर्च होगा उसको न्यायालय निर्धारित करेगा कि वह किसके द्वारा दिया जाएगा। इसी प्रकार से विधि द्वारा अपेक्षित न होने पर भी दी गई किसी सूचना पर कोई खर्च अगर आता है, फाइल किए गए अभिवचनों को टाइप कराने, लिखने, मुद्रित करने में जो खर्च आते हैं, वाद प्रयोजनों से न्यायालयी अभिलेखों के निरीक्षण के लिए किसी पक्षकार के द्वारा जो संदत्त प्रभार होता है, और इसके अलावा पक्षकार द्वारा साक्षियों को पेश करने के लिए जो खर्च आते हैं, अपील की दशा में किसी पक्षकार के द्वारा निर्णय और डिक्री की जो कॉपी है उसको प्राप्त करने में जो खर्चे आते हैं, तो यह सारे जो खर्चे हैं वह कैसे निर्धारित किए जाएंगे, किसके द्वारा दिए जाएंगे, यह सारी जो बातें हैं आदेश 20 क के तहत ही उसको निर्धारित किया जाता है। और किसके द्वारा किया जाता है, तो न्यायालय के द्वारा यह जो खर्चे का निर्धारण किया जाता है। अगला प्रश्न है, सीपीसी के आदेश 21 में कितने नियम हैं? अब आदेश 21 देखिए, यह बहुत महत्वपूर्ण है और यह है किससे संबंधित, तो निष्पादन से संबंधित है। अब जब आप इसको पढ़ रहे हैं तो इसी के साथ साथ आपको धारा 36 से लेकर के धारा 36 से लेकर के 74 तक की जो धाराएं हैं, अगर भाग अगर पूछा जाए तो सीपीसी का जो भाग है वह दो है। भाग दो धारा 36 से लेकर के 74 किससे संबंधित है, निष्पादन से संबंधित है। विशेष रूप से ध्यान रखें, जो कि प्रश्नों का जो पैटर्न है थोड़ा सा बदल रहा है हर राज्य में, तो आपको इस रूप में भी इसको ध्यान रखना होगा। आदेश 21 सभी को पता है, निष्पादन से संबंधित है, कोई आदेश पता हो ना हो, लेकिन मैक्सिमम लोगों को आदेश 21 जरूर पता है। दूसरी बात, सीपीसी का सबसे बड़ा आदेश है, इसमें कुल कितने नियम हैं, तो सीपीसी का आदेश 21 के अंतर्गत कुल 106 नियम आते हैं। अब 106 नियम हैं, इसलिए इससे बहुत सारे लोग घबरा जाते हैं कि हाँ क्या हमको पूरा 106 वो पढ़ना होगा या कौन-कौन से नियम ऐसे हैं जिनको हमें विशेष रूप से ध्यान रखना है, बाकी को हमको छोड़ना है। तो भाग दो आदेश 36 से लेकर के 74 किससे संबंधित है, निष्पादन से। आदेश 21 किससे संबंधित है, निष्पादन से। तो आपसे इस रूप में भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि निष्पादन से संबंधित कौन सा प्रावधान सीपीसी के अंतर्गत दिया गया है। आदेश 21 धारा 36 से लेकर के 74। तीसरा विकल्प है सीपीसी का भाग दो उपरोक्त सभी। तो अगर आपको पता है तो आप जो है उपरोक्त सभी लगाएंगे, नहीं पता है तो आंख बंद करके आदेश 21 को लगाएंगे और प्रश्न आसानी से आपका गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्न में से कौन सा व्यक्ति निष्पादन के लिए आवेदन नहीं कर सकता है। अब देखिए, निष्पादन के लिए आवेदन किया जाता है, कब किया जाता है, तो निष्पादन का अर्थ क्या हुआ, ए और बी के बीच में विवाद है, इस विवाद के निर्धारण कर दिया गया और डिक्री पारित की गई। डिक्री जब पारित कर दी गई ए के पक्ष में और बी के विरोध में, और इसके दौरान मान लीजिए पाँच हज़ार रुपये देने के लिए ए के पक्ष में देने के लिए बी को आदेश दिया गया। अब यह डिक्री हो गई, सारा चीज़ें हो गई। अब यह बी जो है कब ए को पैसा देगा, तो इसके लिए क्या करेगा, ए न्यायालय को आवेदन देगा कि इस डिक्री का निष्पादन कराया जाए। तो जब इस प्रकार से जो है डिक्री का निष्पादन कराया जाता है तो डिक्री का निष्पादन कराने के लिए हमेशा जो आवेदक होगा वह वही व्यक्ति होगा जिसके पक्ष में डिक्री पारित की गई है, अर्थात जो डिक्री का धारक होगा वही जो है वह डिक्री के लिए उसको जो है आवेदन करता है कि उसका निष्पादन कराया जाए। तो डिक्री धारक करा सकता है। डिक्री धारक अगर नहीं है, मान लीजिए उसकी मृत्यु हो गई है, तो उसका विधिक प्रतिनिधि आवेदन करेगा कि साहब डिक्री का निष्पादन कराया जाए। डिक्री धारक के अंतर्गत दावा करने वाला कोई व्यक्ति है तो वह भी न्यायालय से आवेदन कर सकता है कि साहब डिक्री का निष्पादन कराया जाए। लेकिन जिसके विरोध में डिक्री पारित की गई है वह क्यों आवेदन करेगा? वह क्यों आवेदन करेगा कि साहब हमको आदेश दीजिए आप, तब हम यह पैसा ले जाकर के ए को दें। तो यहाँ पर जो बी है वह यहाँ पर जो है आवेदन नहीं कर सकता है, बल्कि वह क्या कर सकता है कि एक हज़ार जो पाँच हज़ार रुपये का उसके विरोध में पैसा आदेश पारित किया गया है वह ले जा करके ए को शांति से दे आएगा। तो यहाँ पर चौथा विकल्प सही होगा। अगला प्रश्न है, डिक्री के निष्पादन के लिए आवेदन के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो जैसा कि आपने देखा कि जिस व्यक्ति के पक्ष में डिक्री पारित की गई है, अर्थात डिक्री धारक जो है वह न्यायालय को आवेदन करता है या उसका जो विधिक प्रतिनिधि है या डिक्री में अगर कोई व्यक्ति हित रखने वाला है, तो ऐसे जो व्यक्ति हैं वह क्या करते हैं, न्यायालय को आवेदन करते हैं कि डिक्री का निष्पादन कराया जाए। अब देखिए इसके संबंध में हमसे पूछ रहा है कौन सा कथन असत्य है। तो पहला देखेंगे, जबकि डिक्री जो है धन के संदाय के लिए है तो वहां पर जो ऐसा आवेदन है वह मौखिक रूप से भी किया जा सकता है। यह बात बिल्कुल सही है। आदेश 21 का जो नियम 11 है इसके अंतर्गत यह प्रावधान दिया गया है। दूसरा है, डिक्री के निष्पादन के लिए हर आवेदन लिखित में होना चाहिए, तो यह भी सही है। इसके संबंध में जो प्रावधान मिलेगा आपको आदेश 21 का नियम 11 का दूसरा खंड के अंतर्गत यह बताया गया है कि डिक्री के निष्पादन के लिए हर आवेदन लिखित में होना चाहिए। इसके अलावा उस पर आवेदक का हस्ताक्षर होना चाहिए और सत्यापन होना चाहिए। तो हमसे पूछ रहा है कौन सा गलत है, तो यही जो है चौथा विकल्प गलत है, क्योंकि यहाँ पर कहा है सत्यापन होना आवश्यक नहीं है, यह गलत है क्योंकि उस पर सत्यापन भी होना आवश्यक है। इसके साथ साथ उस पर वाद का क्रम संख्या, पक्षकारों के नाम, डिक्री की तारीख, अपील अगर की गई है तो उसका जो है डिटेल, ये सारी जो बातें हैं उसके अंतर्गत आवेदन में शामिल होंगी।
अगला प्रश्न है, न्यायालय निर्णीत ऋणी के शरीर और संपत्ति के विरुद्ध एक साथ डिक्री के निष्पादन करने से इनकार स्वविवेकानुसार कर सकेगा, यह किस प्रावधान के अंतर्गत दिया गया है? तो अगर किसी भी पक्षकार के विरुद्ध उसकी शरीर और संपत्ति दोनों के विरुद्ध डिक्री पारित की गई है, तो ऐसी स्थिति में अगर न्यायालय चाहे तो वहाँ पर उन दोनों ही डिक्रियों का एक साथ निष्पादन करने से वह मना कर सकता है। यह उसका विवेकानुसार, विवेकाधिकार है। हालाँकि ऐसा कोई नियम नहीं है कि वह एक साथ उनका निष्पादन न करे। संपत्ति के विरुद्ध अर्थात उसके घर की कुर्की भी की जाए और इसको उठाकर कारागार में डाल दिया जाए, इस प्रकार से अगर निर्णय दिया गया है तो अगर वह चाहे तो सबसे पहले उसकी संपत्ति कुर्क करे, उसके कुछ दिन बाद उसकी शरीर को भी अर्थात उसको भी जेल में डाल दे। अगर वह चाहे तो एक तरफ इसको जेल में डाले, दूसरी तरफ उसकी संपत्ति भी कुर्क कर ले। तो यह क्या है, उसके विवेकानु विवेक पर होता है। तो यह जो है आदेश इक्कीस और नियम भी इक्कीस, इक्कीस इक्कीस के अंतर्गत यह प्रावधान दिया गया है। अगला प्रश्न है, कब डिक्री के निष्पादन के विरुद्ध कारण दर्शित करने की सूचना निकालना आवश्यक नहीं है? तो डिक्री के निष्पादन के विरुद्ध कारण दर्शित करने की सूचना देना आवश्यक नहीं है। तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है तो यह दिया गया है नियम 22 के अंतर्गत, रूल 22 आदेश 21 में। यहाँ पर यह बताया गया है कि निष्पादन के लिए, निष्पादन के विरुद्ध कारण दर्शित करने की सूचना, इसका तात्पर्य क्या है कि अगर कोई डिक्री पारित कर दी गई और उसका जो निष्पादन है डिक्री की तारीख से दो साल के भीतर नहीं किया गया, तो यहाँ पर अगर उसके बाद दो साल के बाद अगर उसका निष्पादन कराया जाना है तो वहाँ पर कारण दर्शित करना होगा कि इतने दिन के भीतर अर्थात इसके पहले क्यों डिक्री उसका निष्पादन नहीं कराया गया। अगर सही कारण नहीं बताया जाता है तो वहाँ पर डिक्री रोक दी, निष्पादन उसका रोक दिया जाएगा। तो जबकि निष्पादन का आवेदन डिक्री की तारीख से दो वर्ष के पश्चात किया गया है तो वहाँ पर कारण बताना होगा, सूचना देना होगा। दूसरी बात है, जबकि निष्पादन का आवेदन डिक्री की तारीख के तीन वर्ष के पश्चात किया गया है तो तीन वर्ष नहीं होगा बल्कि दो वर्ष होगा। दो वर्ष के भीतर उसका जो है आवेदन दिया जाना चाहिए, तो निकालना आवश्यक नहीं है, तो दूसरा वाला ही आवश्यक नहीं है। तीसरा है, जबकि पक्ष का निष्पादन का आवेदन डिक्री के पक्षकार के विधिक प्रतिनिधि के विरुद्ध किया गया है, अर्थात ए के विरुद्ध डिक्री पारित की गई, बाद में वह मर जाता है और उसका विधिक प्रतिनिधि एक्स है, उसके विरुद्ध निष्पादन करने के लिए आवेदन किया जाता है, तो वहाँ पर भी जो है यह सब जो है हेतु दर्शित करने की सूचना देनी होगी।
कि आपके विरुद्ध, आप उसके प्रतिनिधि हैं, आपके विरुद्ध डिक्री का निष्पादन होगा क्योंकि आपने उसकी संपत्ति प्राप्त की है, तो ये सारी बातें इसके अंतर्गत आएंगी। चौथा है कि जबकि डिक्री का पक्षकार दिवालिया निर्णीत कर दिया गया है, वहाँ दिवाले में समनुदेस्ती या रिसीवर के विरुद्ध निष्पादन का आवेदन किया गया है, तो ऐसी स्थिति में भी क्या होगा, कारण दर्शित करना आवश्यक होगा। तो आदेश 21 नियम 22 के अंतर्गत तीन आधार बताए गए हैं। अगर इन तीन आधार पर जो है निष्पादन होता है, आवेदन दिया जाता है, तो वहां पर कारण दर्शित करना आवश्यक है। अगला प्रश्न है, धन के संदाय की हर डिक्री निष्पादित की जा सकेगी। तो धन के संदाय की अगर कोई डिक्री है उसको निष्पादन किया जाना है तो वह कैसे निष्पादित की जाएगी, उसका क्या प्रस्ताव जो है प्रावधान है। तो निर्णीत ऋणी के सिविल कारागार में निरोध के द्वारा, उसी संपत्ति की कुर्की के द्वारा, उसी संपत्ति की कुर्की करके उसका विक्रय के द्वारा, इन सभी तरीकों से, सभी रीतियों से कोई धन के संदाय की डिक्री का जो निष्पादन है वह किया जा सकता है। यहाँ पर सभी चारों विकल्प सही हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, सिविल प्रक्रिया संहिता में दाम्पत्य अधिकारों के प्रत्यास्थापन के विनिर्दिष्ट पालन या व्यादेश के लिए डिक्री के निष्पादन का प्रावधान कहाँ दिया गया है? तो यह विशेष रूप से आप ध्यान रखें कि दाम्पत्य अधिकारों के प्रत्यास्थापन के संदर्भ में जो डिक्री का निष्पादन होता है या व्यादेश दिया जाता है वह 21 के नियम 32 के तहत दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाम्पत्य अधिकारों के प्रत्यास्थापन के लिए डिक्री पारित की गई है और जब जिस व्यक्ति के विरुद्ध वह डिक्री पारित की गई है वह जानबूझ करके उसका पालन करने में असफल रहता है, तो उसका जो पालन है वह कैसे करवाया जाएगा। अब देखिए, हमको यहाँ पर विशेष रूप से जो शब्द है उस पर ध्यान रखना होगा। यहाँ पर पूछ रहा है दाम्पत्य अधिकारों के प्रत्यास्थापन के लिए कोई डिक्री पारित की गई है, क्योंकि आदेश 21 का जब नियम 32 पढ़ेंगे आप तो नियम 32 के अंतर्गत जो लास्ट वाली लाइन दी गई है वहां पर कुर्की और सिविल कारागार इन दो सब दोनों का ही वर्णन किया गया है। लेकिन अगर हम उसको ध्यान से पढ़ेंगे तो उसमें यह दिया गया है कि अगर वह डिक्री दाम्पत्य अधिकारों के प्रत्यास्थापन के लिए है तो ऐसी स्थिति में उसकी जो संपत्ति है वह कुर्क की जा सकेगी। तो यहाँ पर जो पहला विकल्प है यही सही होगा। और अगर संविदा का विनिर्दिष्ट पालन का कोई मामला है या व्यादेश का कोई मामला है तब ऐसी स्थिति में उसको सिविल कारागार में डाला जाएगा। लेकिन अगर केवल दाम्पत्य अधिकारों के प्रत्यास्थापन का मामला है तो वहां पर उसकी संपत्ति है वह कुर्क की जा सकेगी। तो पहला विकल्प ही सही होगा। दूसरा सिविल कारागार इसलिए नहीं होगा क्योंकि यह जो है संविदा के विनिर्दिष्ट पालन या व्यादेश का जो है अगर अनुपालन नहीं किया जाता है तो ऐसी स्थिति में उसको कुर्की और सिविल कारागार यह दोनों ही उसको दिया जा सकता है।
अगला प्रश्न है, सिविल प्रक्रिया संहिता के किस प्रावधान के तहत राज्य सरकार निर्णीत ऋणियों के जीवन निर्वाह के लिए संदेह मासिक जो भत्ता है वह नियत कर सकती है? तो यह जो है किस नियम के तहत या किस प्रावधान के तहत यह नियत किया जाता है? तो जीवन निर्वाह भत्ता के संदर्भ में जो प्रावधान है, आदेश इक्कीस का नियम उनतालीस के अंतर्गत प्रावधान किया गया है। इसी के साथ साथ धारा सत्तावन के अंतर्गत भी प्रावधान किया गया है, अर्थात धारा सत्तावन और आदेश इक्कीस नियम उनतालीस, इन दोनों ही जगहों पर इसका जो प्रावधान है वह किया गया है जीवन निर्वाह भत्ता के संदर्भ में। अगला प्रश्न है, एक गार्निशी कौन होता है? तो गार्निशी जो है यह किसको कहते हैं, इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह कहाँ मिलता है, इसका उल्लेख कहाँ मिलता है? तो आदेश इक्कीस का नियम छियालीस जब देखेंगे, छियालीस क, तो इसके अंतर्गत गार्निशी शब्द की जो है शब्द का वर्णन मिलता है। तो गार्निशी एक्चुअल में कहते किसको हैं? तो यह एक निर्णीत ऋणी जो होता है, निर्णीत ऋणी अर्थात जिस व्यक्ति के विरुद्ध जो है डिक्री पारित की गई है उसका एक कर्जदार होता है, अर्थात ए और बी इन दोनों व्यक्तियों के बीच में मुकदमा चलता है। इस मामले में ए जीत जाता है, बी क्या होता है, हार जाता है। तो बी क्या हो गया, निर्णीत ऋणी हो गया, और यह क्या होगा, डिक्री धारक हो गया, डिक्री धारक हो गया यह। तो अब देखिए ऐसी स्थिति में बी क्या होगा, बी के विरुद्ध डिक्री का निष्पादन कराया जाएगा। मान लीजिए बी डिक्री का निष्पादन करने में आनाकानी करता है और बी का एक कर्जदार है, अर्थात बी ने सी को दस हजार रुपये कर्ज दिया है, तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर क्या होगा कि न्यायालय के द्वारा यह सी को डायरेक्ट आदेश दे दिया जाएगा कि तुम यह जो पैसा है यह बी को ना दे करके तुम न्यायालय के समक्ष ले आके जमा कर दो या ए को ले आकर के दे दो। तो सी क्या हो गया, गार्निशी हो गया, क्योंकि यह ए के निर्णीत ऋणी बी है, इसका भी ऋणी जो है सी है। तो निर्णीत ऋणी का जो ऋणी होता है उसे ही गार्निशी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, जिस कार्यवाही के द्वारा एक डिक्री धारक तीसरे पक्ष के हाथों में ऋणी के धन या संपत्ति की वसूली करना चाहता है उसे किस नाम से जाना जाता है? उसे ही गार्निशी आदेश के नाम से या गार्निशी को सूचना देने के नाम से जाना जाता है। जैसा कि आपने इसके पहले वाले उदाहरण में देखा कि जो निर्णीत ऋणी है उसका जो ऋणी है सी, तो उसे क्या कहा जाएगा, गार्निशी कहा जाएगा। अगर उससे कोई वसूली की जा रही है कि तुम पैसा बी को ना दे करके एक ले आके दे दो, तो ऐसी स्थिति में वह जो सी है, गार्निशी है, उसको आदेश दिया जाएगा, उसी आदेश को गार्निशी आदेश कहा जाता है।
अगला प्रश्न है, डिक्री की कुर्की आदेश इक्कीस के किस नियम के तहत होती है? तो कुर्की अभी तक आपने देखा संपत्ति की होती थी, लेकिन यहाँ पर डिक्री की जो कुर्की हो सकती है, तो डिक्री की जो कुर्की होती है यह किस नियम के तहत होती है, तो या किस प्रावधान के तहत होती है? तो आदेश इक्कीस का जो नियम तिरपन है इसको जब देखेंगे तो इसके अंतर्गत डिक्री की भी कुर्की हो जाती है। तो यदि डिक्री उसी न्यायालय के द्वारा पारित की गई थी तो ऐसे आदेश न्यायालय के आदेश से द्वारा उसको जो है कुर्क कर लिया जाएगा। अन्य न्यायालय के द्वारा अगर पारित की गई है तो उसको जो है वहाँ पर उसको निष्पादन के लिए उसका रोक लिया जाएगा। तो इसको डिक्री की भी कुर्की कहा जाता है और आदेश इक्कीस के नियम तिरपन के तहत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कब डिक्री प्रत्याहृत समझी जाएगी या उसको जो है वापस लिया हुआ मान लिया जाएगा? तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान आदेश इक्कीस में है, आदेश इक्कीस का जो नियम पचपन है इसी के अंतर्गत दिया गया है। यहाँ पर तीन परिस्थितियां बताई गई हैं जबकि जो डिक्री है वह उठाया जाएगा या प्रत्याहृत कर लिया जाएगा समझा जाएगा। तो पहला है, डिक्रीत रकम, खर्चा और किसी संपत्ति की कुर्की के पारिणामिक व्ययों के साथ अगर उसको न्यायालय में वह रकम कुछ क्या होता है जमा कर दिया जाता है। दूसरा है, डिक्री की तुष्टि अन्यथा न्यायालय के अनुसार या न्यायालय के मार्फत कर दिया जाता है। डिक्री जो है वह आपास्त कर दी जाती है या उलट दी जाती है। इन सभी मामलों में यह माना जाएगा कि डिक्री को जो है प्रत्याहृत हो गई है या उसकी जो कुर्की है वह उठा ली गई है। अगला प्रश्न है, जहां कोई संपत्ति किसी डिक्री के निष्पादन में कुर्क कर ली गई है और न्यायालय किसी कारण से निष्पादन आदेश को खारिज कर देता है और संपत्ति के बारे में कोई आदेश नहीं करता है, तो ऐसी स्थिति में वह जो कुर्की होगी वह क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। आदेश इक्कीस का जो नियम सत्तावन है इसी के अंतर्गत यह प्रावधान दिया गया है। और अगर न्यायालय ऐसा निर्देश देने में लोप समझा जाएगा तो यह जो कुर्की होती है वह समाप्त मानी जाती है। अगला प्रश्न है, सिविल प्रक्रिया संहिता का कौन सा प्रावधान कुर्क की गई संपत्ति के दावों और आपत्ति के न्याय निर्णय के बारे में प्रावधान करता है? तो कुर्क की गई संपत्ति के दावों और उस पर की गई आपत्तियों के संदर्भ में जो प्रावधान है वह आदेश इक्कीस का नियम अट्ठावन इसके संदर्भ में यह प्रावधान किया गया है। इसी के साथ साथ अगर आप सीआरपीसी को देखेंगे तो यहाँ पर धारा चौरासी जो है इसी के अंतर्गत भी जो कुर्क की गई जो संपत्तियां हैं उनके बारे में दावे और आपत्ति किए जाते हैं धारा चौरासी सीपीसी के अंतर्गत, क्योंकि वहाँ पर आप देखे हैं धारा बयासी तिरासी जो उद्घोषणा और कुर्की के बारे में प्रावधान करता है और चौरासी के अंतर्गत आपको मिलेगा कि जब कुर्की कर ली गई तो उसके बारे में दावे और आपत्तियां किए जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अचल संपत्ति के हर विक्रय पर क्रेता द्वारा क्रय धन में कितने प्रतिशत राशि का निक्षेप किया जाएगा? कितने प्रतिशत की धनराशि का निक्षेप किया जाएगा? तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है उसको हम देखेंगे कि यह किस नियम के अंतर्गत दिया गया है। तो यहाँ पर जो प्रावधान है यह आदेश 21 का नियम जो चौरासी देखेंगे इसी के अंतर्गत दिया गया है। इसमें यह बताया गया है कि क्रेता के द्वारा निक्षेप और उसका व्यतिक्रम पर पुनर्विक्रय, तो अचल संपत्ति के हर विक्रय पर वह व्यक्ति जिसका क्रेता होना घोषित किया गया है अपने क्रय धन की रकम के 25 प्रतिशत का जो निक्षेप जो है विक्रय का संचालन करने वाले अधिकारी के समक्ष तुरंत करेगा। तो कितना करेगा? 25 परसेंट। तो संपत्ति कौन होनी चाहिए? अचल। इसको विशेष रूप से ध्यान रखिए कि अचल संपत्ति के मामले में जो क्रेता होगा वह क्रय धन में 25 प्रतिशत धनराशि का जो है निक्षेप करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रय धन क्रेता के द्वारा कितने समय के अंदर न्यायालय में जमा किया जाएगा? तो क्रय धन जो है वह पंद्रहवें दिन या पंद्रह दिन के भीतर उसको न्यायालय के समक्ष जमा किया जाएगा। तो इसके संदर्भ में प्रावधान कहाँ दिया गया है? तो आदेश इक्कीस का जो नियम पचासी है इसी के अंतर्गत यह प्रावधान दिया गया है। तो यहाँ पर तीसरा विकल्प सही होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से यह आठवां पार्ट जो है समाप्त हुआ और अभी हम आदेश इक्कीस को ही देख रहे हैं, आदेश इक्कीस को ही पढ़ रहे हैं और इसके बाद जो है हम आगे की चर्चा जो है अगले वीडियो में करेंगे और अब शायद दो या तीन वीडियो और आए और इसके माध्यम से आपकी जो पूरी सीपीसी है वह कवर हो जाएगी। इसमें कुछ भी नहीं बचेगा जो कि आप इस वीडियो से बाहर जाए, किसी भी परीक्षा को, कोई भी परीक्षा दें आप, लगभग सारी चीज़ें इसके अंतर्गत ही आपको मिल जाएंगी। आप आसानी से आप अपने प्रश्नों को हल कर पाएंगे किसी भी तरह की कोई परीक्षा। बस आप विशेष ध्यान रखें कि आप जो है इसके साथ साथ अपना बेयर एक्ट देखते रहेंगे और उसमें आवश्यक जहां लगे वहां पर उसको अंडरलाइन कर लेंगे उसके प्रावधानों को, तो आपको बेयर एक्ट पढ़ना भी आसान लगने लगेगा और यह जो सीपीसी है पूरी यह तो आसान हो ही जाएगी। तो आप चैनल को अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो सर इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इसको अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कीजिए। बाकी के प्रश्नों के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।